नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। मैं विशाल गहलोत और आप देख रहे हैं हमारे चैनल MathematicsLover. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज हम एक्सरसाइज टू का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सॉल्व करेंगे। तो जैसे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख रहे हैं जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसको सॉल्व करते हैं, इसका Differential equation फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले देखिए जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है दोस्तों, x square d y plus y into x plus y into d x equal to zero. तो इसको हम लोग पहले अरेंज कर लेते हैं d y by d x के फॉर्म में, उसके बाद इसको सिंप्लीफाई करके पुटिंग वाले ऑप्शन में हम लोग लेके चलते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, इसको अगर डायरेक्टली हम लोग करेंगे तो यहाँ पे देखिए x square d y equal to, ये टोटल टर्म हमारा पॉजिटिव है, आर एच एस में जाएगा नेगेटिव हो जाएगा, y x plus y into d x. अब क्या करेंगे, d y by d x को एक साइड रखेंगे, जो कि यहाँ पे देख सकते होंगे आप, d y by d x equal to, और एक्स स्क्वायर को डिवाइड के नीचे लाएंगे यहाँ पर, तो हो जाएगा y x plus y divided by x square, ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन वन। तो उसके बाद फिर आप देखिए दोस्तों, या तो फिर इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई हम लोग कर लेते हैं, जो कि होगा d y by d x equal to minus y को यहाँ से मल्टीप्लाई कीजिएगा, तो माइनस के साइन को अंदर बाहर ही रहने दीजिए, यहाँ से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये हमारा हो जाएगा एक्स वाई प्लस ये हो जाएगा हमारा y square divided by x square, और इसको ही हम लोग बनाते हैं क्या, इक्वेशन वन। तो इक्वेशन हमारा वन हमारा हो जाता है ये वाला फॉर्म। अब हम लोग चलते हैं पुटिंग वाले ऑप्शंस में। तो यहाँ पे देखिए पुट क्या करना है, आप सभी को पता है y equal to v x put करना है, एंड जहाँ पे वी होगा वहाँ पे क्या पुट करना है, वाई बाई एक्स। और इसका जो डिफरेंशियल फॉर्म होता है दैट मीन्स मतलब d y by d x equal to क्या होता है, v plus x into d v by d x होता है। तो अब देखिए दोस्तों, नाउ फ्रॉम इक्वेशन वन, तो इक्वेशन वन में हमारा क्या होता है दोस्तों, तो इक्वेशन वन हमारा जो कि यहाँ पे देख रहे होंगे, जैसे कि आप देख सकते होंगे, तो d y by d x के प्लेस पे इस वैल्यू को हम लोग पुट कर देते हैं डायरेक्टली। तो v plus x into d v by d x equal to, और y के प्लेस पे तो we x को पुट करना है, तो यहीं से पुट कीजिएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, we x square हो जाएगा, क्योंकि we x यहाँ होगा तो वी से मल्टीप्लाई एक्स, एक्स मल्टीप्लाई होकर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस यहाँ वाई स्क्वायर है तो वी स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइड बाय ऑलरेडी डिनोमिनेटर हमारा एक्स स्क्वायर है जो कि यहाँ पे। तो न्यूमिनेटर से क्या कीजिएगा आप कि एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लीजिए, तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते होंगे आप माइनस एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लिया तो यहाँ v प्लस वी स्क्वायर बचा डिवाइडेड बाय एक्स स्क्वायर, तो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद फिर x into d v by d x को वैसे का वैसे रखिए, पॉजिटिव ही को इधर लेकर आए नेगेटिव के फॉर्म में हो जाएगा, तो minus v plus v square minus v ये फॉर्म हो जाता है। उसके बाद फिर हमारा क्या होगा दोस्तों, फिर से देखिए हमारा मतलब कि नेक्स्ट स्टेप जो हमारा होगा a d v equal to x, मतलब कि x into d v by d x equal to, यहाँ पर minus v minus v add होकर प्लस भी हो जाएगा, तो डायरेक्टली आप इसको लिख सकते हैं क्या दोस्तों, यहाँ पर नेगेटिव का साइन होगा, थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। तो ये माइनस, चूंकि माइनस माइनस प्लस, मतलब माइनस प्लस माइनस फिर माइनस प्लस या माइनस, तो यहाँ पे माइनस का साइन है तो माइनस वी स्क्वायर है, तो इसको ऐड कीजिएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस का साइन है कॉमन ले लीजिए तो v square plus two v ये फॉर्म आ जाएगा। अब क्या कीजिए इसको कि डी वी वेरिएबल के साथ इसको रखिए और इसके साथ इसको रखिए, तो ये हमारा बन जाता है ये जो हमारा देख रहे हैं डिवाइड के फॉर्म में आएगा तो ये हमारा बन जाएगा d v divided by v square plus two v, ये बन जाएगा इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा minus one by x into d x. अब इसमें क्या करेंगे दोस्तों, इसमें से क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा इंटीग्रेट करने के लिए इसको अरेंज करना होगा, तो नीचे से v को कॉमन ले लेंगे क्योंकि इस टर्म और इस टर्म दोनों टर्म में v है, तो यहाँ बचेगा v plus two equal to minus one by x into d x. अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, तो नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे दोस्तों कि इसको पार्शियल फ्रैक्शन में ब्रेक करेंगे। तो जैसे ही ब्रेक करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा पार्शियल फ्रैक्शन में a by v plus b divided by v plus two into d v equal to minus one by x into d x, ये फॉर्म रहेगा। उसके बाद फिर डायरेक्टली इसको सॉल्व कीजिएगा तो पार्शियल फ्रैक्शन वाला टर्म को, तो ये तो आप सभी को पता होगा, कई बार आप सॉल्व भी किए होंगे, तो रफ में आप काम कर लीजिएगा। मैंने डायरेक्टली इसके वैल्यूज़ को निकाल के रखा, तो जैसे ही इसको सॉल्व कीजिएगा तो ए के प्लेस पे इसका जो वैल्यू होगा वो आएगा आपको one by two into one by v, मतलब ए का प्लेस पे वन बाई टू तो मल्टीप्लाई हो जाएगा तो one by two into v, और बी का वैल्यू जो होगा वो क्या हो जाएगा तो नेगेटिव, मतलब माइनस वन बाई टू होगा into one divided by v plus two equal to minus one by x into d x, ये फॉर्म रहेगा। तो आप शायद रफ में चेक कर सकते हैं, यही वैल्यू निकलेगा आपका। अब चलते हैं हम लोग, यहाँ पे माइनस का साइन है दोस्तों, तो अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप। तो जैसा कि नेक्स्ट स्टेप देख रहे होंगे दोस्तों कि ऑलरेडी हम लोगों ने ए और बी का वैल्यू निकाल के रखा है, तो आप चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में, मतलब नेक्स्ट स्टेप में उसको इंटीग्रेट करते हैं। तो यहाँ पर डायरेक्टली लिखते हैं क्या, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। तो जब दोनों साइड इंटीग्रेट करेंगे तो ऑब्वियसली इंटीग्रेशन का साइन देंगे, तो इंटीग्रेशन के साइन में आप सभी पता है कांस्टेंट को बाहर करते हैं, तो कांस्टेंट बाहर हो के होने के बाद यहाँ हो जाएगा one by v into d v, क्योंकि यहाँ पे डी वी लिख दीजिए, तो यहाँ पे हो गया हमारा डी वी, तो डी वी मल्टीप्लाई होगा वन बाई वी के साथ, उसी तरह डी वी आएगा यहाँ पर। तो इसके बाद फिर क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस हाफ हो जाएगा, जो कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो minus one by two integration of d v divided by v plus two equal to minus minus integration of one by x into d x. Next step देखिए दोस्तों, तो one by two one by v d v का क्या हो जाएगा, लॉग we हो जाएगा, बीच में माइनस के साइन वन बाई टू यहाँ पर डायरेक्टली क्या हो जाएगा लॉग वी प्लस टू हो जाएगा इक्वल टू यहाँ पे माइनस लॉग एक्स हो जाएगा प्लस, चूँकि सारे टर्म लॉग के फॉर्म में एल एच एस में भी आर एच एस में भी, इसलिए यहाँ पर कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन भी लॉग सी यहाँ पे ये आ जाएगा। उसके बाद देखिए वी का वैल्यू पुट करेंगे हम लोग, तो वी का वैल्यू तो आप सभी को पता है दोस्तों कि one by two log v के प्लेस पे वाई, वाई बाई एक्स की वैल्यू को पुट करना, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं y by x minus one by two log यहाँ पे भी वाई बाई एक्स को पुट कीजिए plus two equal to minus log x plus log c. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप देखिए दोस्तों, तो यहाँ पे क्या कीजिए कि लॉग जैसे कि वाई बाई एक्स है तो लॉग एम बाई एन के फॉर्म में भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो या तो फिर सबसे पहले क्या कीजिए आप यहाँ पर कि यहाँ पर जो one by two one by two इसको कॉमन लेकर डायरेक्टली पहले मल्टीप्लाई क्रॉस करवा देते हैं। तो डायरेक्टली यहाँ पर क्या बचेगा एल एच एस में हमारा log y by x minus log, इसको आप लिख सकते हैं क्या y plus two x divided by x equal to two, चूँकि वन बाई टू कॉमन लेकर क्रॉस करवाइएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा minus two log x plus two log c, ये हो जाएगा। थोड़ा सा इसको अरेंज कीजिए लॉग एम बाई एन के फॉर्म में, तो log y minus log x हो जाएगा। और सिमिलरली इसको कीजिएगा तो लॉग ऊपर वाले का तो एम मानिएगा, नीचे वाले को एन मानिएगा, तो लॉग एम बाई एन कीजिएगा तो फिर माफ़ कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे एक्स हो जाएगा, थोड़ा सा लिखने में मिस्टेक हो गया। तो लॉग एम बाई एन के फॉर्म में कीजिएगा तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, log m minus log n होता है, तो माइनस का साइन ऑलरेडी है तो जो नेगेटिव है पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव जो नेगेटिव हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा log y plus two x plus log x, क्योंकि माइनस लॉग एक्स होता है तो माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो गया, equal to minus two log x है, तो minus two x to the power n वाला फॉर्मूला अप्लाई कीजिए तो टू उठ के आ जाएगा इसके एक्स के पावर में, तो minus log of x square हो जाएगा, प्लस उसी तरह यहाँ पर भी कीजिएगा तो लॉग ऑफ सी का स्क्वायर हो जाएगा, तो सी का स्क्वायर यहाँ पे हो गया। अब उसके बाद फिर देखिए दोस्तों माइनस लॉग एक्स है तो ऑब्वियसली पॉजिटिव नेगेटिव यहाँ पे लॉग एक्स दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद फिर देखिए माइनस लॉग एक्स स्क्वायर, तो जितना भी नेगेटिव टर्म है सबको क्या कीजिए कि पॉजिटिव बना दीजिए। तो लोग क्या करते हैं कि इसको पॉजिटिव बनाने के लिए R H S L H S लाते हैं और फिर इन दोनों टर्म को, तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्टेप हमारा लॉग वाई, उसके बाद फिर plus log x square minus log c square, इन दोनों टर्म को जो नेगेटिव था ये पॉजिटिव हो गया, जो पॉजिटिव था ये नेगेटिव हो गया, I R H S L H S में लाया। अब उसके बाद ये नेगेटिव जो हमारा एल एच एस में इसको आर एच एस में लेके आएंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो होगा क्या log of y plus two x. अब देखिए दोस्तों तो यहाँ पे क्या कीजिए आप कि जो देख रहे हैं कि log y plus log x square है, तो यहाँ पे देख सकते देख सकते हो log m plus log n का फॉर्मूला अप्लाई कीजिएगा तो log m into n log n हो जाएगा, तो डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं क्या log y into x square minus log of यहाँ पर क्या हो जाएगा c square equal to log of y plus two x, ये फॉर्म आ जाएगा। अब इसको m बना दीजिए और इसको m बना दीजिए, तो, तो log m minus log n हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या आप लिख सकते हैं इंप्लाई जेड का साइन देखिए log y into x square divided by c square equal to log of y plus two x, y plus two x ये फॉर्म हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या कीजिए दोस्तों कि दोनों साइड लॉग है तो लॉग तो कैंसिल हो जाएगा, तो सिर्फ बचेगा y divide, मतलब कि सिर्फ ये टर्म बचेगा, सिर्फ बचेगा y to x square into one by c square equal to y plus two x, ये फॉर्म बचेगा। तो वन प्लस सी स्क्वायर चूंकि एक कांस्टेंट है तो कांस्टेंट को सिंगल कांस्टेंट मान लीजिए, उसको क्या मान लीजिए के मान लीजिए। तो डायरेक्टली आप इसको लिख सकते हो y x square into k equal to y plus two x, ये लिख सकते हैं। या फिर और करके इसको आंसर में देयरफॉर में ऐसे भी लिख सकते हैं y प्लस टू एक्स, इसको R H S L S S बना दीजिए और ये इसको ये हमारा हो जाएगा y into x square into k, ये हो जाएगी हमारा आंसर। तो बस दोस्तों फिलहाल वीडियो मिलते हैं, इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो बस दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और share jarur kijiyea ga दोस्तों, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसे मैथ के सॉल्यूशन वीडियो लाता रहता हूँ। अगर आपको किसी तरह का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मैसेज जरूर कीजिएगा दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।